IUI के लिए एंडोमेट्रियम लाइनिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। अगर एंडोमेट्रियम थिकनेस में प्रॉब्लम है, कम ज़्यादा है, तो IUI के सक्सेस जो रेट है वो कम हो जाते हैं। ये एंडोमेट्रियम थिकनेस नेचुरल प्रेगनेंसी के लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, उतना ही नेचुरल प्रेगनेंसी के लिए मैटर करती है। सबसे पहले हम एंडोमेट्रियम क्या होता है इसके बारे में देखते हैं। एंडोमेट्रियम ये बच्चेदानी में होने वाली इनर लाइनिंग होती है जो कि खून से बनी एक होती है जिसे एंडोमेट्रियम कहते हैं। इस एंडोमेट्रियम का थिकनेस यानी खून से बनी हुए पार्ट का जो मोटापा होता है, जो परत होती है, वो पीरियड के हर साइकिल पे अलग होती है। एंडोमेट्रियम थिकनेस का पता हमें फॉलिकुलर स्टडी में ही चलता है। जब अल्ट्रासाउंड होता है, फॉलिकुलर स्टडी में टीवीएस यानी ट्रांसवजाइनल सोनोग्राफी की जाती है, जिसमें इस एंडोमेट्रियम थिकनेस का हमें पता चलता है। हर महीने यानी पीरियड साइकिल के हर महीने में एंडोमेट्रियम थिकनेस अलग हो जाती है। जिस दिन पीरियड आते हैं यानी ब्लीडिंग शुरू होती है, स्टार्ट होती है, वो मेंस्ट्रुअल साइकिल का फर्स्ट डे होता है। तीन से चार दिनों तक ये ब्लीडिंग चलती रहती है। इन दिनों में एंडोमेट्रियम बाहर निकल जाता है, जो भी ब्लड होता है वो बाहर निकल जाता है, क्योंकि पिछले महीने में उस महिला को प्रेगनेंसी नहीं होती है, गर्भधारण नहीं हुआ है, इसीलिए लास्ट मंथ में बना हुआ एंडोमेट्रियम इस महीने बाहर निकल जाता है, वो ब्लीडिंग के रूप में बाहर निकलता है। जैसे मैंने आपको बताया, एंडोमेट्रियम ये एक मोटी खून की परत होती है। जब ब्लीडिंग पूरा ख़त्म हो जाता है तब एंडोमेट्रियम के जो थ्री लेयर्स होते हैं उसके ऊपर के जो दो बेसिक लेयर होते हैं वो बाहर आ जाते हैं और उसका जो मेन लेयर होता है वही बना रहता है, जो फंक्शनल लेयर होता है वही बना रहता है। जब तीन से चार दिनों तक ब्लीडिंग ख़त्म होने के बाद तब इस एंडोमेट्रियम का थिकनेस सबसे कम होता है। इसका थिकनेस तीन से चार एम एम का देखा जाता है। जब इस मंथ फिर से बच्चेदानी प्रेगनेंसी के लिए रेडी होना स्टार्ट हो जाती है, वह अपनी लाइनिंग फिर से बनाना स्टार्ट करती है। अगर इस मंथ प्रेगनेंसी रहे तो वो बच्चा उस खून की दीवार पर चिपक जाता है, इम्प्लांट हो जाता है, जिसे नेचुरली प्रेगनेंसी में इम्प्लांटेशन बोलते हैं। और उस इम्प्लांटेशन के कुछ सिम्टम्स भी होते हैं और उससे पूरा पूरा तो नरिशमेंट मिले, इसीलिए वो एंडोमेट्रियम की लाइनिंग में आके चिपकता है यूट्रस बेबी। जब ये एंडोमेट्रियम का थिकनेस बढ़ना शुरू होता है तब माहवारी के आठवें से लेके दसवें दिन पर आपको एंडोमेट्रियम में जो उसकी जो लाइनिंग होती है उसमें ग्रोथ देखने को मिलती है। उस टाइम एंडोमेट्रियम की थिकनेस पाँच से पाँच एम एम से लेके सात एम एम तक बढ़ जाती है।
उसके बाद जब ओवल्यूशन डे आता है तब एंडोमेट्रियम की थिकनेस 7 mm से ज़्यादा होनी चाहिए। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। अगर ये थिकनेस 11 और 12 mm तक बढ़ जाती है तो प्रेगनेंसी के लिए तो बहुत ही अच्छी होती है, बहुत ही बढ़िया होती है और इससे जो IUI के सक्सेस रेट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। 20 से 22 दिनों तक इस एंडोमेट्रियम को मेंटेन किया जाता है, तब तक प्रेगनेंसी कंफर्म हो जाती है। अगर प्रेगनेंसी रुकती है तो इस एंडोमेट्रियम को 9 मंथ तक प्रोटेक्ट किया जाता है हार्मोन्स के थ्रू। अगर प्रेगनेंसी नहीं रुकी तब बच्चेदानी को सिग्नल मिल जाता है इस मंथ प्रेगनेंसी नहीं हुई है और आगे आने वाले पाँच से चार से पाँच दिनों में आपको हार्मोनल चेंजेस होते हैं और जो एंडोमेट्रियम होता है जो ब्लीडिंग के फॉर्म में वो बाहर आ जाता है। तो आईयूआई प्रेगनेंसी के लिए एंडोमेट्रियम थिकनेस 7 mm से ज़्यादा होनी चाहिए और ये जो थिकनेस होती है ओवुलेशन डेज पे 11 से 12 mm तक बढ़ जाती है। अगर वो 12 mm तक हो गई इसका मतलब बहुत ही अच्छा है और आपका IUI आप कर सकते हो और प्रेगनेंसी के चांसेस भी बहुत अच्छे होते हैं। और सपोज 15वें दिन इस एंडोमेट्रियम का साइज 6.5 mm से कम है तो भी IUI प्रेगनेंसी के लिए अच्छा नहीं होता है। उस टाइम भी IUI के जो सक्सेस रेट है वो घट जाते हैं। सपोज इसमें IUI प्रेगनेंसी या फिर नेचुरल प्रेगनेंसी रुक भी जाती है इस 6.5 mm के एंडोमेट्रियम थिकनेस से, लेकिन वो आगे जाके अबॉर्शन होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। इसलिए ये जो ओवल्यूशन के डेज पे अगर आपको जब भी एंडोमेट्रियम थिकनेस देखनी है तो आपको एटलीस्ट 11 टू 12 mm तक ही बहुत अच्छी मानी जाती है। और अगर ओवल्यूशन के बाद यानी पंद्रहवें सोलहवें दिन में एंडोमेट्रियम की जो थिकनेस है वो 14 mm, 15 mm से ज़्यादा हो जाती है, इन केस में उसे एंडोमेट्रियल हाइपरप्लाजिया कहा जाता है। ऐसे में प्रेगनेंसी बिल्कुल भी नहीं रहती और ऐसे केस में जो पीरियड होते हैं बहुत ज़्यादा हैवी होते हैं, बहुत सारे क्रैम्प्स होते हैं, बहुत सारे क्लॉट्स निकलते हैं और बहुत ज़्यादा पेन होता है। जो एंडोमेट्रियल थिकनेस होती है वो हर महिला के बॉडी में अलग-अलग होती है। किसी महिला को 7 mm, किसी को 8 mm, किसी को नौ mm, तो किसी किसी को 11-12 mm तक ओवुलेशन डेज तक होती है। तो हर महिला की एंडोमेट्रियम थिकनेस अलग होती है। कोई भी प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए एंडोमेट्रियम थिकनेस 7 से ज़्यादा और 12 से कम होनी चाहिए।
अब हम देखते हैं thin endometrium क्या होता है। अगर आपकी ओव्यूलेशन डेज पर एंडोमेट्रियम की थिकनेस 7 mm से कम है, ऐसे में आपको thin endometrium हो सकता है। इसके साथ जो एंडोमेट्रियम में तीन लेयर होती है वो प्रॉपर तरीके से काम करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर किसी महिला की एंडोमेट्रियम थिन है या फिर उसका ब्लड फ्लो बहुत कम है, ऐसे केस में गर्भधारण होने में समस्या आती है।
कई बार फर्टिलाइजेशन प्रोसेस हो जाता है लेकिन बेबी इम्प्लांट नहीं होता। अब हम देखते हैं एंडोमेट्रियम के कौन से कौन से कॉजेज होते हैं। कई महिलाएं में पीरियड इरेगुलर होते हैं, ब्लड फ्लो बहुत कम होता है। हम ये सोनोग्राफी के थ्रू एंडोमेट्रियम की थिकनेस का पता कर सकते हैं। दूसरा है एंडोमेट्रियल एंडोमेट्रियम की लाइनिंग के अंदर कोई इन्फेक्शन या फिर कोई फाइब्राइड होना, या फिर किसी महिला को पीसीओएस पीसीओएस है, उन्हें भी thin endometrium की प्रॉब्लम देखी जाती है, क्योंकि जो एस्ट्रोजन की लेवल होती है वो बॉडी में बहुत कम होती है, इसी वजह से thin endometrium की प्रॉब्लम हो जाती है। कई बार गर्भाशय की दो लीवर दो दीवार चिपक जाती है, ऐसे केस में thin endometrium होता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने देखा एंडोमेट्रियम क्या होता है और प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए एंडोमेट्रियम की थिकनेस कितनी होनी चाहिए, साथ ही thin endometrium क्या होता है और उसके कॉजेस। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको अच्छी लगी होंगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करें। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो।